हलो स्टुडंट आज हम मेरीगोल वर्क बुक में यूनिट 4 स्टोरी पेज नमबर 67 पे वर्क कर रहे हैं पिछले वीडियो में हमने पेज नमबर 66 पे 1 से लेके 6 तक के अप्शन किये थे आज हम 7 से लेके 1 थे 30 तक के अप्शन करेंगे नाव रिज 7 नमबर तो क्रोने मित्व को क्या कहा था? तो क्रोने मित्व को क्या कहा था? गो अवे इस इस माई ट्रे सो वी पुट ये आंसर ए नाव 8 नमबर वो हैद अलाव वोईज किसकी लावईज थी? A. मित्व B. मैंगो C. क्रो दी बलून तो क्रो की वोईज कैसी थी? लावट तो वी पुट ये आंसर C 9 नमबर Why did मित्व फ्लाई अवे? मित्व था वो क्यों उड़ गया? फ्लाई अवे क्यों किया उसने? A. He did not like mangoes B. He liked the mangoes C. He was angry D. He was afraid of the crow तो वो क्रो से क्या हो गया था? अफ्रेड हो गया था, डर गया था जिसकी वज़े से वो फ्लाई अवे किया So we put here answer D Now 10 10 What did मित्व सी अंदर अट्री? मित्व ने त्री के नीचे क्या देखा? A. A black crow B. A red balloon C. A yellow mango D. A green mango तो उसने त्री के नीचे क्या देखा था? A red balloon So we put here answer B Now 11 Where was the red balloon? Red balloon कहा था? A. In the tree B. Behind the tree C. Under the tree D. Up the tree तो वो कहा था? Under the tree त्री के नीचे था So we put here answer C 12. What did मित्व पिक पिक प? तो मित्व ने क्या पिक प किया था? A. The red balloon B. The black crow C. The yellow mango D. The green mango तो तो जो मित्व ने क्या पिक प किया था? The red balloon So we put here answer A Now 13. Where was the crow sitting? Crow कहा बैठा हुआ था? A. Under the tree B. Up the tree C. In the tree D. Behind the tree B. वो कहा बैठा था? Tree के उपर बैठा था? So we put here Of the tree Right B. Okay? Now student अब भी आप देखिए 13.30 तक के हमने option किये इस video में यहां तक रुखते हैं Have a nice day आगे के जो option है वो अगले वीडियो में करेंगे Okay?